क्या हुआ जब JCB मशीन लेकर कुछ सरकारी अफसर hanuman ji के मंदिर को गिराने के लिए पहुंच गए? इसके बाद उनके साथ जो हुआ वह सुनकर आपके होश सकता हो जाएंगे। आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें hanuman ji ke chamatkar आपको साफ नजर आएंगे। तो जो हनुमान भक्त हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, यह सच्ची घटना मध्य प्रदेश के एक जिले की है। जी हाँ, जहां पर सड़क के बीचों बीच एक हनुमान मंदिर आ गया था और सड़क के चौड़ीकरण में परेशानी दे रहा था। प्रशासन द्वारा आदेश आ गया था कि सरकार अब सड़क को फोर लेन में तब्दील करने वाली थी, लेकिन इस मंदिर को गिरने से वह भी डर रहे थे। लेकिन मरता क्या न करता, ऊपर से आदेश आया था। तो आनन फानन में सरकारी अफसर दो JCB लेकर मंदिर को गिराने के लिए निकल गए। जैसे ही वह वहां से निकले तो रास्ते में एक JCB का टायर फूट गया और टायर पंचर हो गया। तब उन्होंने एक JCB वहीं पर छोड़कर दूसरी JCB ले जाकर hanuman ji के मंदिर के सामने खड़ी कर दी। तब पुजारी ने कहा कि यह पाप मत करिए आप लोग, लेकिन पुजारी की बात अफसर नहीं माने और वह मंदिर गिराने के लिए तैयार हो गए। अब JCB स्टार्ट हो गई और मंदिर गिराने का कार्य शुरू ही होने वाला था। जैसे ही उन्होंने मंदिर की छत गिरे, वहां जोरदार बारिश होने लगी। इसके बाद जो हुआ वह सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे, क्योंकि उन्होंने मंदिर की चारों दीवारों को ध्वस्त कर दिया और जब वह मंदिर में विराजमान hanuman ji की मूर्ति को उठाने लगे तो वह मूर्ति उठी ही नहीं। कई सारी मशीन बुलाई गई, क्रेन बुलाई गई, लेकिन वह मूर्ति बिल्कुल भी नहीं उठी और ना ही मूर्ति में कोई दरार आई। यह देखकर सारे अफसर के हाथ पैर ढीले हो गए हैं और वह घबराकर वहां से चले गए। दूसरे दिन फिर वहां कई बड़े यंत्रों को लेकर वह लोग वहां पहुंचे, लेकिन किसी भी मशीन में इतना दम नहीं था कि hanuman ji की विशाल का मूर्ति को उठा सके, इसलिए उन्होंने मूर्ति को वहीं पर छोड़ दिया और दूसरे दिन से कम लगाकर मंदिर का पुनः निर्माण कराया। तो दोस्तों, यह hanuman ji की ही कृपा थी कि वह मंदिर को कुछ नहीं हो सका और आज भी मंदिर वाहन सड़क के बीचों बीच उपस्थित है और मंदिर के चारों ओर हरे भरे अब पेड़ लगा दिए गए हैं और चारों तरफ से बाउंड्री वॉल भी बनाई गई है। तो hanuman ji के आशीर्वाद में इतनी ताकत होती है कि एक पत्थर भी उनके बिना मर्जी के नहीं मिलता। बोलिए जय बजरंगबली की। आज शनिवार के दिन बजरंगबली आप सभी की मनोकामना पूर्ण करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर ले।